क्लास एट के कन्नड़ा टेक्स्ट बुक में, टेक्स्ट बुक पोएट्री बुक नहीं कह रहा हूं, क्लास एट के कन्नड़ा टेक्स्ट बुक में veer savarkar को लेकर ऐसी कुछ वीर पंक्तियां लिखी गई जिससे सोशल मीडिया पर पिछले दो दिनों से एकदम बखेड़ा खड़ा हो गया है। यह उस टाइम की बात है जब veer savarkar को अंडमान जेल पर कैद किया गया था। पंक्तियां कुछ इस तरीके से हैं कि देखिए, एक चाबी का की होल भी नहीं था, छोटा सा सेल था, अंधेरा था, लेकिन एक bulbul आया करती थी उस कमरे में और Savarkar उस bulbul पर सवार होकर अपने मदरलैंड को देखकर भारत माता की सैर करने वो निकल जाते थे। सोशल मीडिया पर जब ये बात सामने आई तो बहुत लोगों ने ये पॉइंट आउट किया कि यार ऐसी भी क्या बात है, हैं? ऐसी भी क्या वफादारी है अंग्रेजों के लिए कि आप bulbul पर बैठ के निकल जाते थे, फिर वापस रात को आ भी जाते थे सेल के अंदर, इतनी वफादारी की क्या जरूरत है। सोशल मीडिया पर तो खूब फिरकी उड़ी, खूब लोगों को मजा आया। अरे लोगों ने तो यह भी कहा कि bulbul तो असली वाली वो है जिसमें नीरव मोदी, चौकसी, मालविया बैठकर निकल गए। bulbul के खूब सारे कार्टून भी बने। डिफेंस में भक्तगण आए और उन्होंने कहा देखिए देखिए ये तो पोएट्री है, ये तो पोएटिक सेंस से बोला गया है। हालांकि ये बात सच है कि टेक्स्ट बुक में पोएट्री नहीं होती, पोएट्री के लिए अलग लिटरेचर होती है बुक, लेकिन टेक्स्ट बुक में ऐसा लिखा भी क्यों गया और इन्हीं को इतनी इज्जत क्यों दी गई? इतने कंट्रोवर्शियल फिगर हैं। Rape as a political tool को जस्टिफाई किया था, डिविसिव हिंदुत्व पॉलिटिक्स खेला था, और तो और अंग्रेजों के वफादारी के लिए जितनी पोएम <clears throat> मेरे मतलब है जितने माफीनामे इन्होंने लिखे थे शायद ही और किसी फ्रीडम फाइटर ने लिखे थे। तो ये कोई कोइंसिडेंस है कि इतनी इज्जत दी जा रही है veer savarkar को, या फिर ये कोई सोची समझी प्लानिंग है? देखिए सच तो यह है कि जेल जाने से पहले veer savarkar ने लंदन में एक बहुत फेमस स्पीच दिया था जिसमें वो उन्होंने कहा था कि ये अंग्रेजों के खिलाफ ना ये छोटा मोटा कंप्लेन, इस ऑफिसर के खिलाफ छोटा मोटा कंप्लेन करना बंद कर दो, क्योंकि उसका तो कभी अंत ही नहीं होगा। हमारा जो संघर्ष है, हमारा जो मूवमेंट है, वो सिर्फ और सिर्फ एक ही एम होना चाहिए उसका, और वो है एब्सोल्यूट इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया। लेकिन अंग्रेजों के हाथ अरेस्ट होने के बाद, सजा सुनने के बाद और जेल में टाइम बिताने के बाद कुछ ना कुछ तो उनके अंदर था जो टूटा, क्योंकि अपने माफीनामों में उन्होंने कई बार और बहुत सारे माफीनामों में एक ही चीज लिखा कि अरे आप मुझे बस अगर छोड़ दीजिए, मेरे ऊपर थोड़ी सी मर्सी अगर दिखा दीजिए तो मैं आपका सबसे ज्यादा वफादार होऊंगा, माने इंग्लिश के लिए, इंग्लैंड के लिए सबसे ज्यादा लॉयल्टी मैं ही दिखाऊंगा। उनके बहुत सारे माफीनामे में ये भी दिखाता है, दिख, दिखता है ये साफ साफ कि उनसे गलती हो गई थी, वो बहकावे में आ गए थे बहुत सारे दूसरे लोगों के लिए और उसके लिए वो पश्चाताप करना चाहते हैं और वापस आना चाहते हैं मां माने इंग्लैंड के पास। और यही नहीं, वो ये भी कह रहे थे कि अगर उन्हें छोड़ दिया गया तो वो उनके साथ कोऑपरेट करेंगे, उन्हें हेल्प करेंगे, और ये जो उल्टे सीधे लोग हैं जो दूसरे ख्यालात रखते हैं, ये क्रांतिकारी टाइप लोग हैं, उनको वो रोकने की भी कोशिश करेंगे। यहां भी बहुत लोग जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं कि ये जो माफीनामे लिखे गए थे, ये जो माई बाप किया गया था, ये तो सिर्फ एक प्लॉय था, ये तो स्ट्रेटेजी थी उनके चुंगल से बाहर निकलने के लिए, जिससे कि क्रांतिकारी एक्टिविटीज फिर से चालू हो जाए। लेकिन कोई भी आज तक ये साबित नहीं कर पाया है, कोई भी ऐसा रिकॉर्ड नहीं है कि अंग्रेजों के चुंगल से बाहर निकलने के बाद, रिलीज होने के बाद उन्होंने फ्रीडम फाइटिंग के लिए कुछ किया, फ्रीडम एफर्ट्स के लिए कुछ किया, रादर ज्यादा पॉलिटिक्स खेला गया और जो फ्रीडम इंडिपेंडेंट मूवमेंट था उसमें और क्रैक्स ही लाने की कोशिश की गई। तो फिर इतना ग्लोरिफिकेशन क्यों veer savarkar का? वो इसलिए क्योंकि जब आप gandhi, nehru और पूरे इंडिपेंडेंस मूवमेंट और कांग्रेस के लीडर्स को अगर आप गाली बकोगे और उनकी कंट्रीब्यूशन खत्म करने की कोशिश करोगे तो भाई किसी ना किसी को तो प्रॉप अप करना पड़ेगा ना। और उसी चीज में ही आते हैं the role of veer savarkar. Deshbhakt पे हम कहते हैं कि भैया देखिए, आप कोई बात नहीं, आप nehru नहीं, आप gandhi नहीं, आप दूसरे हीरो सेलिब्रेट करिए। भगत सिंह है लेकिन आप भगत सिंह को मानते नहीं हो, बोस है लेकिन बोस को भी उतना नहीं मानते हो, क्यों? यह सोचने वाली बात है। लेकिन आप मुझे बताइएगा कि हमारे जो deshbhakt Kadak merch dot com slash the deshbhakt जो स्टोर है उसमें भगत सिंह के बाद किसका टी शर्ट होना चाहिए? क्योंकि आप लोग में से बहुत लोगों ने यह कहा है that Bose should be next. So आपके कमेंट्स नीचे इंतजार करूंगा कि अगला टी शर्ट किसका होना चाहिए। But anyways, back to the story. ये जो आज आपने bulbul वाली जो इंसिडेंट देखी है, इस पर जो आपने खूब हंसा है, ये सिर्फ एक ट्रेलर है, क्योंकि आने वाले दिनों में ऐसा ग्लोरिफिकेशन आपको बहुत ज्यादा दिखेगा। ऑलरेडी ये जो प्रोजेक्ट है कि हमारे इतिहास को कैसे बदला जाए, ये शुरू हो चुका है। 2002 गुजरात राइट्स, इमरजेंसी के draconian impact and provisions, chapters on कि सोशल मूवमेंट्स क्या होते हैं, प्रोटेस्ट क्या होते हैं, नर्मदा बचाओ आंदोलन क्या था, दलित पैंथर्स क्या थे, भारतीय किसान यूनियन ने क्या-क्या और कहां-कहां प्रोटेस्ट किए हैं, ये सारी चीजें धीरे-धीरे हमारे टेक्स्ट बुक से डिलीट हो जा रही हैं। क्लास 6 ऑनवर्ड्स धीरे-धीरे बच्चे ये समझते हैं, 6, 7, 8, 9, 10, 11 और 12वीं में ये सब पढ़ते हैं, इतिहास के बारे में जानते हैं, प्रोटेस्ट के बारे में जानते हैं, लेकिन ये सब हटाया जा रहा है। क्यों? क्योंकि बोला जा रहा है रैशनलाइजेशन हो रहा है कि जो एक्स्ट्रा सामान है वो हटा दिया जाए, बर्डन कुछ कम कर दिया जाए। ये मैं नहीं फर्जीवाड़ा यहां बात कर रहा हूं। वैसे Ritika Chopra ने indian express पे एक 4 पार्ट इस पर सीरीज लिखी है, काफी बढ़िया है, मैंने नीचे लिंक दिया हुआ है, पढ़ लीजिएगा, बढ़िया पत्रकारिता जिसको कहा जाता है। ये तीसरी बार हो रहा है कि हमारे टेक्स्ट बुक का रिव्यू हो रहा है, एक ओवरऑल जो रिव्यू होता है जिसमें बहुत सारा संशोधन होता है, बहुत सारी चीजें चेंज होती हैं। 2017 में पहली बार किया गया था, NCERT के टेक्स्ट बुक को चेंज किया गया था, 1300 से ज्यादा चेंजेस हुए थे। दूसरा हुआ था 2019 में, प्रकाश जावड़ेकर तब एजुकेशन मिनिस्टर थे, और अब जो लेटेस्ट वाला हुआ है 2021 में हुआ है। और इस रैशनलाइजेशन का जो एक्सक्यूज दिया गया है वो ये है कि बच्चों को थोड़ा स्पीडी रिकवरी करना चाहिए ना, अरे 2 साल से स्कूलिंग रुक गई थी तो उनको थोड़ा सा लोड कम करो और वापस, अ, you know education catch up कराना चाहिए। इसको कहते हैं आपदा में अवसर, कि भाई आपदा में आपने अवसर क्या किया है, जो एम्बैरेसिंग चीजें हैं, जो कंट्रोवर्शियल चीजें हैं, जो आप चाहते नहीं हो कि अगली जनरेशन समझे या पढ़े, उनको आपने हटा दिया। 2002 Gujarat riots out of the text book, पढ़ेंगे नहीं बच्चे, ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। और वो रेफरेंस भी जो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने तब दिया था कि गुजरात गवर्नमेंट को जो क्रिटिसाइज किया था कि आप वायलेंस नहीं रोक पाए टाइम पे, डिलीटेड। राजधर्म याद है अटल बिहारी वाजपेयी का वो फेमस स्पीच जो नरेंद्र मोदी को तब दिया गया था कि मेरा जो मैसेज है चीफ मिनिस्टर ऑफ गुजरात को कि वो राजधर्म फॉलो करे एज अ रूलर, कि भाई किसी के भेदभाव ना करे, कोई डिस्क्रिमिनेशन ना करे ऑन their caste, creed और रिलीजन।
डिलीट। अब हमारे बच्चे ये नहीं पढ़ेंगे, ना ही वो इमरजेंसी के बारे में पढ़ेंगे। इमरजेंसी का chapter he out. Political science of India since independence class 12 के पॉलिटिकल साइंस के टेक्स्ट बुक से इमरजेंसी को रिड्यूस कर दिया गया है, करीबन 5 पेजेस का कर दिया है। क्या हटाया गया है? पॉलिटिकल वर्कर्स पर कैसे अरेस्ट हुआ था, कैसे मीडिया पर रिस्ट्रिक्शन लगाई गई थी, कैसे उनको टॉर्चर किया गया था, कैसे कस्टोडियल डेथ्स हुई थी, कैसे फोर्स स्टेरिलाइजेशन हुआ था, कैसे large scale displacement of the poor हुआ था, <clears throat> जैसे वो कोविड वाला माइग्रेशन। अच्छा, अब ये सारी चीजें क्यों बताएँगे आप बच्चों को, हैं? अगर बच्चों को समझ में आ जाए कि इमरजेंसी दिखने में कैसी लगती है तो प्रॉब्लम हो जाएगी ना। इससे अच्छा है कि बच्चों को बताओ ही मत कि इमरजेंसी कैसी दिखती है, उनको समझ में ही नहीं आएगा। और इमरजेंसी ही नहीं, सोशल मूवमेंट होती क्या चीज है, तीन तीन चैप्टर गायब कि जो कंटेम्प्रेरी इंडिया में जो सोशल मूवमेंट्स हुए थे क्लास 6 टू 12 में, अब वो पढ़ाई नहीं जाएँगे कि पॉपुलर मूवमेंट होता क्या है। क्लास 12 के text book politics of India since independence फिर से गायब। अब भाई हम, हम तो चाहते हैं ना बच्चे ये सोचें ये फार्मर मूवमेंट, ये सीएए मूवमेंट, ये एंटी नेशनल है, ये पाकिस्तानी है। हम तो ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे ये सीखें कि रास्ता को ब्लॉक करना सबसे बड़ी टेररिस्ट एक्टिविटी है। अब आप ऐसे, ऐसे सिचुएशन में लोगों को ये और बच्चों को ये थोड़ी ना सिखा सकते हो कि ये देखो ये सोशल मूवमेंट ऐसे होता है कि नाइनटीन सेवेंटीज में चिपको मूवमेंट हुआ था उत्तराखंड में, या फिर दलित पैंथर्स ने महाराष्ट्र में क्या काम किया था सेवेंटीज में, या एग्रेरियन स्ट्रगल एटीज में क्या था जो भारतीय किसान यूनियन ने किया था, या नर्मदा बचाओ आंदोलन क्या था। अरे ये सब अगर आप इसकी वाहवाही करने लगोगे, बच्चे को ऐसे एंटी नेशनल चीजें सिखाने लगोगे तो वो भी अर्बन नक्सल बन जाएँगे। हटाओ टेक्स्ट बुक से। अरे ये छोड़ो, डेमोक्रेटिक कॉन्सेप्ट्स, क्या जरूरत है बच्चों को ये सब डेमोक्रेसी के बारे में समझने के लिए? इसीलिए एक चैप्टर है titled key elements of democratic government, जो क्लास 6 में पढ़ाई जाती है पॉलिटिकल साइंस बुक में, उसको हटाई दिया गया। ये पहला ऐसा चैप्टर था जो एक इंट्रोडक्शन देता है बच्चों को over the concept of democracy. Middle school में आए हैं बच्चे, समझेंगे पीपल्स पार्टिसिपेशन क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन क्या होता है, इक्वालिटी क्या होता है, जस्टिस क्या होता है। क्या जरूरत है बच्चों को ये सब बताने के लिए, हैं? अब भाई बच्चों को तो यही समझना चाहिए ना, देश के एक ही पापा हैं, देश के संविधान जो पापा है उसके बारे में नहीं जानना चाहिए बच्चों को। तो अच्छा है अगर बच्चे ये ना जाने, साथ ही में ये ना जाने बच्चे कि सेडिशन क्या चीज होती है। ये जो आर्बिट्री कॉलोनियल लॉ है कि सरकार उठा के किसी पर भी सेडिशन या कोई चार्ज मार सकती है, इसके बारे में बच्चों को समझने की क्या जरूरत है? अब बताइए, एक एंटी नेशनल चैप्टर था जिसका नाम था अंडरस्टैंडिंग लॉज, क्लास 8 के पॉलिटिकल साइंस बुक में है। इसमें एक डिटेल सेक्शन था जिसमें बच्चों को आर्ग्यू करना सिखा रहे थे कि स्टेट, आप बताइए स्टेट वन रीजन कि सेडिशन एक्ट ऑफ 1870 आर्बिट्री क्यों है, क्यों वो कॉन्ट्रडिक्ट करता है देश के रूल ऑफ लॉ को। अब बताइए, ऐसी ऐसी चीजें अगर आप बच्चों को सिखाएँगे तो उनको कल समझ में आएगा कि यार सरकार ने कितने लोगों को सेडिशन में बंद करके रखा है और उसके लिए कितनी जद्दोजहद हो रही है कोर्ट में कि भैया सेडिशन को, अ, अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करो। लेकिन सेडिशन के बाद खैर यूएपीए भी है, एनएसए भी है, तो इससे अच्छा है कि बच्चे ये सब ना सीखे, हटा दो, हिपोक्रेसी रहेगी नहीं ना, जानेंगे नहीं। और साथ ही साथ बताइए नक्सलिज्म के बारे में, नक्सलिज्म के बारे में बच्चों को क्यों बताने की जरूरत है? तो सारे के सारे reference to Naxalism, Naxalite movement सब कुछ डिलीट कर दिया गया है सोशल साइंस के टेक्स्ट बुक से। एक पेज पूरा जो अपराइजिंग ऑफ 1967 था अलॉन्ग विथ, uh, चारू मजुमदार के बारे में जो जो बताई गई थी क्लास 6 के बारे में, क्राइसिस ऑफ डेमोक्रेटिक ऑर्डर, वो सब हटा दिया जाता है। क्यों? क्योंकि भाई आज के डेट में सिर्फ अर्बन नक्सल होते हैं। आप नक्सलियों के बारे में कैसे बता सकते हो बच्चों को? नहीं तो वो पूछने लगेंगे कि ये लोग मरने को क्यों तैयार हो गए थे, क्या लोग सच्ची में इतने भूखे नंगे थे कि वो स्टेट के अगेंस्ट राइज कर रहे थे? तो ये सारी कॉम्प्लिकेटेड चीजें हैं। साथ ही एक और कॉम्प्लिकेटेड चीज, कास्ट। लास्ट ईयर एक think tank led by BJP leader Vinay Sahasrabuddhe, उन्होंने एक रिपोर्ट सबमिट की पार्लियामेंट्री कमेटी ऑफ Education को, ये बोलते हुए कि ये कास्ट के बारे में बच्चों को थोड़ा ज्यादा ही पढ़ा रहे हैं, disproportionate attention has been given to caste. लीजिए कर देते काम। तो जो वर्णास के बारे में समझाया जाता है बच्चों को पहली बार क्लास 6 में हिस्ट्री टेक्स्ट बुक में कॉल्ड आवर पास्ट पार्ट 1, उसको आधे में काट दिया गया है कि भाई हेरिडिटरी नेचर ऑफ वर्णास क्या होता है, classification of people as untouchables क्या होता है, reaction of the varna system, ये सब कुछ हटा दिया गया है। Kingdom, kings and early republic बोल के एक चैप्टर है, तो ये सब समझाने की जरूरत नहीं है। नहीं तो बच्चे बोलने लगेंगे यार सच्ची में ये डिस्क्रिमिनेशन है, अच्छा जिसकी वजह से रिजर्वेशन होता है। एक बड़ा चंक जो डिस्क्रिमिनेशन बच्चों को समझाता है, एक चैप्टर था डाइवर्सिटी एंड डिस्क्रिमिनेशन क्लास 6 के पॉलिटिकल साइंस टेक्स्ट बुक में, उसको ड्रॉप कर दिया गया है, जिसमें से कुछ ऐसे अहम पंक्तियाँ भी हैं। Caste rules were set which did not allow the so-called untouchables to take on work other than what they were meant to do. माने ये जो अनटचेबिलिटी का जो सिस्टम है, जो सोशल हायरार्की का सिस्टम है, पहली बार बच्चे इससे एक्सपोज हो रहे हैं, हटा दो, नहीं नहीं नहीं, नहीं उनको ये सब सीखने की जरूरत नहीं है। तो अनटचेबिलिटी के बारे में नहीं सिखाया जाएगा, सोशल इनइक्वालिटी के बारे में नहीं सिखाया जाएगा, क्लास 12 में भी ना बच्चे ये सब नहीं सीख सकते। एक बहुत इंपॉर्टेंट, uh, पैसेज है from Harsh Mander's book Unheard Voices, जहाँ ये जो दलित्स को फोर्स किया जाता है मैनुअल स्कैवेंजिंग के बारे में कि उन लोग बाथरूम टॉयलेट्स कैसे साफ करते हैं और उसको अपने सर पे कैसे ढोते हैं और उसको कहां ले जाते हैं, वो पूरा का पूरा ही ड्रॉप कर दिया गया है, क्योंकि ये हार्श रियलिटी, ये सत्य जानने की क्या जरूरत है। और यही नहीं, अरे मुगलों के बारे में, हाँ? क्या जरूरत है मुगलों के बारे में ये जानने की कि उन्होंने क्या किया था, क्या बनाया था। एक 2 पेज का टेबल था जिसमें milestone and achievement of Mughal emperors के बारे में बात किया गया था कि हुमायूं ने क्या किया, शाहजहां ने क्या किया, बाबर, अकबर, जहांगीर ने और औरंगजेब ने क्या किया। हाँ, ये सब क्या बताया, माइलस्टोन हटाओ ये सब। अरे भैया बच्चों को तो बस यही समझाना और सिखाना है ना, हमारे पूरे अगले जनरेशन को यही बताना है कि मुगलों ने सिर्फ जजिया लिया था और सिर्फ टेम्पल्स तोड़े थे, बाकी और तो कुछ किया ही नहीं था उन लोग ने। तो ये सारी चीजें out of the text book. तो कर कौन रहा है ये सब?
ये जो restructuring of the national curriculum of framework, इसको एनसीएफ कहते हैं। अब ये रीस्ट्रक्चरिंग बीच-बीच में होती रहती है, ठीक है, Education आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन ये जो national curriculum framework है एनसीएफ, ये इंटरेस्टिंग ये है कि इस बार जो हो रहा है ये पहली बार हो रहा है सिंस 2014, जबकि मोदी सरकार पावर में आई। तो ये जो एनसीएफ है इसकी कॉम्पोजिशन बहुत इंटरेस्टिंग है। इसमें नेशनल को कन्वीनर ऑफ स्वदेशी जागरण मंच से लेकर chief of Vidya Bharati which is RSS linked, ये सब आपको मिलेंगे। और ऐसे तो आपको एक्टिव 17 में से, 17 करीबन 25 में से 17 मेंबर्स तो एक्टिव आरएसएस मेंबर्स भी आपको मिल जाएँगे। Indian Express की एक खोज ने, एक इन्वेस्टिगेशन ने यह बात निकाली थी। JP Singhal, national president of RSS affiliated Akhil Bharatiya Rashtriya Shaikshik Mahasangh, Raman Trivedi, ex national vice president of ABVP, Professor Milind, former national president of RSS student wing ABVP, Doctor Ramakrishna Rao, all India president of RSS education wing Vidya Bharati. और ऐसे आपको बहुत सारे और नाम मिल जाएँगे जिससे आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से हमारी Education पर इंफ्लुएंस होगा और कौन-कौन हमारी Education को इंफ्लुएंस कर रहा है। As a matter of fact ये कोई सीक्रेट नहीं है दैट आरएसएस एक स्टैंप चाहती थी अपना Education के ऊपर, और ये जो हिंदी लैंग्वेज को कंपलसरी कराने की बात हुई थी क्लास 6 ऑनवर्ड्स कि हिंदी भी एज अ कंपलसरी सब्जेक्ट हो, इसको सरकार ने तभी ड्रॉप किया जब बहुत सारा प्रोटेस्ट हुआ स्पेशली साउथ इंडिया से कि ये आप हिंदी इंपोजिशन कर रहे हो, नहीं तो ये भी होने वाला था। सवाल सिर्फ आइडियोलॉजी का नहीं है, आप हिस्ट्री को रीराइट करिए, आप हिस्ट्री में नए एलिमेंट्स लाइए, आप हिस्ट्री में अगर आपको लगता है कि लेफ्टिस्ट लीनिंग है तो उसको चेंज करिए, इसमें भी कोई बात नहीं है। लेकिन क्या क्वालिफाइड लोग, क्या एबल लोग हमारे Education system को आज मैनेज कर रहे हैं? क्या एबल एंड क्वालिफाइड लोग हमारे Education system को चेंज कर रहे हैं, रिवाइज कर रहे हैं? आप जो खबरें आती हैं कि किस किस तरीके की चीजें, और ये bulbul इज एक एग्जाम्पल, ऐसी बहुत सारे आपको इंस्टेंसेस हर दूसरे दिन अखबारों में मिल जाएँगी। बॉडी शेप को लेके सीबीएसई का एक टेक्स्ट बुक कहता है that ideal measurement of body of a female is 36, 24, 36, it is considered the best. और इसको जस्टिफाई भी किया गया है कि भैया देखिए मिस वर्ल्ड और मिस यूनिवर्स कंपटीशन में इसी शेप को टेकन इनटू कंसिडरेशन किया जाता है। आप सोचिए ऐसी ऐसी चीजें हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं, औरतें नौकरियाँ चोरी कर रही हैं। 15 साल के बच्चे क्या-क्या पढ़ रहे हैं? 15 साल के बच्चे ये पढ़ रहे हैं कि देश में अनएम्प्लॉयमेंट लेवल ऊपर इसलिए जा रहा है क्योंकि औरतों ने काम करना शुरू कर दिया है, उन्होंने नौकरियाँ ले ली हैं। वैसे विमेन पार्टिसिपेशन हमारी इकोनॉमी में कितनी खराब है, वो बांग्लादेश से भी ज्यादा खराब है, उसमें घुसते नहीं अभी। उसके बारे में वैसे में भी एक पूरा एपिसोड पे हमने बात किया था, डिटेल्ड एपिसोड पे बात किया था, वैसे देखोगे नहीं मालूम है इकोनॉमी के बारे में, लेकिन लगा दिया है, देख लेना अगर, अगर टाइम मिले। नेट नेट है भाई, ये समझ लो कि बहुत सारी चीजें बदलने की कोशिश हो रही हैं, सिस्टम को बदलने की कोशिश हो रही है, जुडिशरी को बदलने की कोशिश हो रही है, Education system को बदलने की कोशिश हो रही है। मिनिस्टर तो रोज ही बदल रहे हैं पार्टी, वो तो ठीक है, आपको भी मालूम है, लेकिन चाहे लेफ्ट हो चाहे राइट हो चाहे जो इंफ्लुएंस हो, ये फैक्ट है कि पिछले 70 साल की जो भी Education system थी उससे हमारे पास एक साइंटिफिक माइंडेड स्टूडेंट कम्युनिटी तो बनी थी और शार्प ब्रेन्स तो निकले थे जो दुनिया भर में आज राज कर रहे हैं।
लेकिन जिस रेट पे ऐसी चीजें आ रही हैं धीरे धीरे, ऐसा ना हो कि अगले 20-30 साल में हमारे बच्चे जब स्कूल से निकले, कॉलेज से निकले, तो ऐसा लगे कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का ठप्पा लगा हुआ है उनके ऊपर और लोग उन पर हंसे। क्योंकि आज तो सिर्फ bulbul की बात हो रही है और औरतें नौकरियां चोरी कर रहे हैं उससे बात हो रही है। इसी रेट पर अगर Education system चेंज होता रहा तो Education के अच्छे दिन तो ना आएंगे।
नेता टाइप आधा काम मत करो। सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।